Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study way of success. और यहाँ पे जो class 12th हमारा चैप्टर सेकंड का हम लोग जो सीरीज चला रहे हैं लघु बीजाणु जनन, या फिर इसे हम लोग क्या जानते हैं, पुंबीजाणु जनन के नाम से जानते हैं। ये हमारा लघु बीजाणु जनन या फिर पुंबी जाणु जनन हमारा क्या होता है, जो कि आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है मेरे प्यारे बच्चों। आपके एग्ज़ाम में हर वर्ष ये बनता है हमारा कि लघु बीजाणु जनन या फिर पुंबी बीजाणु जनन की व्याख्या कीजिए। तो हम लोग ये आपको नोट्स के साथ साथ आपको कह सकते हैं कि बोर्ड के लिए भी आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट हो होता है। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, ठीक है ना। तो हमारा लघु बीजाणु जनन या फिर पुंबीजाणु जनन हमारा क्या होता है, तो याद रखिएगा जो परागकोश होते हैं, परागकोश तथा परागकणों के निर्माण की जो प्रक्रिया होती है उसे ही लघु बीजाणु जनन के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। याद रखिएगा क्या करेंगे, परागकोश, परागकोश तथा परागकणों के निर्माण की प्रक्रिया, निर्माण की प्रक्रिया को लघु बीजाणु जनन कहते हैं, लघु बीजाणु जनन कहते हैं। इसे हम लोग क्या कहते हैं, लघु बीजाणु जनन कहते हैं। तो परागकोश तथा परागकणों, परागकोश तथा परागकणों के जो निर्माण की प्रक्रिया होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं, लघु बीजाणु जनन कहते हैं। जो परागकोश होते हैं, परागकोश एक समान विभाज्योतकी कोशिकाओं से बना एक अंडाकार समूह है जो बाह्य स्तर द्वारा घिरा रहता है, ठीक है ना। याद रखिएगा हमारा जो परागकोश, परागकोश एक समान, परागकोश एक समान विभज्योतकी कोशिकाओं से, कोशिकाओं से बना एक अंडाकार, बना एक अंडाकार समूह है जो बाह्य स्तर द्वारा घिरा होता है, घिरा होता है। जो किससे घिरा होता है? तो हमारे बाह्य स्तर से घिरा होता है। यह अंडाकार समूह धीरे धीरे विकास करके चार पालियों वाला हो जाता है। यह अंडाकार समूह धीरे धीरे विकास करके विकास करके चार पालियों वाला हो जाता है। चार पालियों वाला पालियों वाला हो जाता है। तो चार पालियां बढ़ती हैं, ठीक है ना। और इसके बीच एक वाहिनी ऊतक बन जाता है। और इसके बीच इसके बीच में एक वाहिनी ऊतक बन जाता है, ऊतक बन जाता है, जो बाद में जो बाद में एक संवहन बंडल संवहन बंडल का निर्माण करता है, का निर्माण करता है। फिर बाद में किसका निर्माण करता है? तो संवहन बंडल का निर्माण करता है, ठीक है। परागधान के विकास के समय परागधान विकास के समय विकास के समय तरुण परागकोश तरुण परागकोश के प्रत्येक पाली में कोनों पर बाह्य स्तर बाह्य स्तर के नीचे कुछ अधः स्तरीय अधः स्तरीय कोशिकाओं आकार में बढ़ जाती हैं, कोशिकाओं आकार में बड़ी हो जाती है, ठीक है ना। इसका जीवद्रव्य गाढ़ा तथा केंद्रक बड़ा और स्पष्ट हो जाता है। इसका जीवद्रव्य गाढ़ा तथा केंद्रक बड़ा तथा केंद्रक बड़ा और स्पष्ट हो जाता है। और हमारा क्या हो जाता है, बहुत ही स्पष्ट हो जाता है। इन कोशिकाओं को प्रप्रसु कोशिका कहते हैं और इन्हीं कोशिकाओं को और इन्हीं कोशिकाओं को कोशिकाओं को हम लोग क्या कहते हैं, प्रप्रसु कोशिकाएं कहते हैं, प्रप्रसु कोशिकाएं कहते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर देखें तो ये जो हमारा प्रप्रसु कोशिकाएं होती हैं, ये प्रत्येक प्रप्रसु कोशिकाएं एक परितः विभाजन द्वारा विभाजित होकर एक बाह्य प्राथमिक भित्ति कोशिका तथा भीतरी प्राथमिक जो हमारी लघु बीजाणु कोशिका बनाती हैं, ठीक है ना। प्रत्येक, अब आगे लिखेंगे हम लोग, प्रत्येक प्रप्रसु कोशिका कोशिका एक परितः विभाजन द्वारा विभाजित होकर विभाजित होकर एक बाह्य प्राथमिक एक बाह्य प्राथमिक भित्तीय कोशिका तथा भीतरी प्राथमिक प्राथमिक लघु बीजाणु लघु बीजाणु जनन कोशिका जनन कोशिका बनाती हैं, ठीक है ना। ये दो कोशिका बनाती है, कौन कौन सी हमारी, एक हमारी बाह्य और दूसरी बनाती हैं, ठीक है। ये कोशिकाएं निरंतर विभाजित होती रहती हैं और ये दोनों कोशिकाएं, ये दोनों कोशिकाएं प्रायः निरंतर विभाजित विभाजित होती रहती हैं। प्रायः निरंतर क्या होती रहती है हमारी, विभाजित होती रहती हैं, ठीक ना। और प्राथमिक भित्ति कोशिका तीन से पाँच भित्ति स्तर बनाती हैं, जिसमें से बाह्य के नीचे परत प्रायः मोटी होती है, ठीक ना। इतना भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर लिख सकते हैं हम लोग, और क्या लिख सकते हैं, प्राथमिक प्राथमिक भित्तीय कोशिकाएं भित्तीय कोशिकाएं कोशिकाएं जो प्राथमिक भित्ति कोशिका होती हैं, ये तीन से पाँच भित्ति स्तर बनाती हैं, तीन से पाँच पाँच भित्ति स्तर बनाती है, ठीक है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये रहा हमारा क्या, लघु बीजाणु जनन या फिर पुंबीजाणु जनन, जो कि आपके लिए थोड़ा सा हार्ड हो सकता है, लेकिन उतना भी हार्ड नहीं हो सकता यदि आप समझेंगे तो। देखिए यहाँ पे सब सर्वप्रथम क्या है कि लघु बीजाणु जनन होता क्या है, तो पराग कोश तथा पराग कणों कणों के जो निर्माण की प्रक्रिया होती है उसे हम लोग लघु बीजाणु जनन कहते हैं, ओके। फिर पराग कोश एक सामान्य विभाजक की कोशिकाओं से के एक अंडाकार समूह होता है जो वह स्तर से एक घिरा होता है। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आता है, तो इसको सिर्फ ऐसे लिखना है, थोड़ा सा समझते हुए आपको फिगर या किताब में देखेंगे तो आपको और अच्छी तरीके से समझ में आएगा। तो मैं आपको बोर्ड की तैयारी करा रहा हूँ, सो चैनल पर नए तो चैनल को subscribe कर लीजिए। ये class twelfth biology chapter second है Board Exam 2021 के लिए। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद।